Hello guys, welcome back Drx Rabbani YouTube channel. Guys आज जो हम बात करेंगे वो एक क्रीम है। ये देखिए, आपको ये क्रीम दिख रही होगी, ये क्रीम है kt 5 derm। यानी ये kt 5 derm जो है, इस क्रीम के बारे में पूरी बात करेंगे, कैसे इसको यूज़ करना है, कितने डोज में इसकी यूज़ करना है और किस किस चीज़ में इसका यूज़ किया जाता है और कैसे ये काम करती है, सबके बारे में बताएंगे गाइस। वीडियो को लास्ट तक देखिए, लास्ट तक देखते भी आपको समझ में आएगा। चलिए गाइस शुरू करते हैं वीडियो। गाइस आज हम जिस टॉपिक पर डिस्कस कर रहे हैं उस क्रीम का नाम है kt 5 derm। अगर इससे कंपोजिशन की अगर हम बात करें, ये क्रीम जो है इससे अगर कंपोजिशन की बात करें, इसके अंदर कीटोकोनाजोल होता है, टोलनाफेट होता है, क्लोबेटासोल प्रोपियोनेट होता है, नियोमाइसिन होता है, लोडोक्लोर हाइड्रोक्सीक्विनोलोन होता है। यानी ये इसके अंदर ये क्रीम जो होती है इन कंपोजिशन में मिलकर बनी होती है। अगर इस इसके प्राइस की बात करें, नब्बे से सौ रुपये के आसपास ये मार्केट में मिल जाती है। और इसके अगर कंपनी की बात करें, कौन सी कंपनी इसको मैन्युफैक्चर करती है, इसको लेबोरेट कंपनी बनाती है। पैकिंग की बात करें तो ये पंद्रह ग्राम की क्रीम आती है। अब गाइस बात करते हैं इससे कुछ कॉमन यूजेस की, ये मतलब ये क्रीम जो किस किस चीज़ में यूज़ आती है। तो ये क्रीम जो स्किन पे ऐसे रेशेस वगैरह हो जाते हैं, दाग धब्बे वगैरह हो जाते हैं, एलर्जी हो जाती है, किसी भी तरह की एलर्जी हो जाती है, खुजलाहट वगैरह हो जाती है या दाने वगैरह निकलने लगते हैं, तो उनमें इसको यूज़ किया जाता है। ये एक्जिमा हो जाता है, एक्जिमा आप में देख रहे होंगे इस तरह का एक्जिमा हो जाता है, सोराइसिस हो जाता है, जितनी भी स्किन से रिलेटेड बीमारियाँ होती हैं इन सब में इस क्रीम का यूज़ किया जाता है। जैसे बैक्टीरिया इन्फेक्शन हो जाता है स्किन पर, तब भी इस क्रीम का यूज़ किया जाता है। ये ज़्यादा खुजली होती है और खुजली होने की वजह से वहाँ पर दाने वगैरह बनने लगते हैं, पानी वगैरह निकलने लगता है, तब भी इस क्रीम का यूज़ किया जाता है। ये तो गाइस इसके कुछ यूजेस के बारे में। अब गाइस बात करते हैं इसके साइड इफेक्ट की, मतलब इसके साइड इफेक्ट कैसे कैसे आ सकते हैं। इसी बर्निंग सेंसेशन हो सकता है कि जलन वगैरह हो सकती है, जिस पार्ट में आप लगा रहे हैं उस पार्ट में जलन वगैरह भी हो सकती है, रेडनेस लाल लाल भी हो सकता है और वहाँ पे एलर्जी भी हो सकती है। वो किसी किसी को एलर्जी होती है, सबको एलर्जी नहीं होती है। अब गाइस बात करें इसके लगाने का तरीका, मतलब कैसे इसको लगाना है। सबसे पहले जाके आपको अपने डॉक्टर से कंसल्ट करना पड़ेगा, वो आपका देखा किस टाइप की एलर्जी है, कितनी एलर्जी है, उस हिसाब से वो डोज आपको आपको एडवाइस करेगा। अगर जनरली हम बात करें इसको सुबह शाम आप लगा सकते हैं, रात को सोते टाइम और सुबह को आप अच्छे से फ्रेश होने के बाद, नहाने के बाद इसको लगा सकते हैं। कहाँ पे लगाना है, जहाँ पे अफेक्टेड एरिया, जहाँ पे पार्ट है, एक्जिमा है, सोराइसिस है, एलर्जी है, दाने या खुजलाहट है, वहाँ पे इस क्रीम को लगाना है। अगर गाइस बात करें कॉन्ट्राइंडिकेशन की, किस किस को इसको नहीं लगाना है। अगर किसी को हार्ट रिलेटेड प्रॉब्लम है तो वो भी इसको थोड़ा अवॉइड करे, शुगर से रिलेटेड बीमारी है तो वो भी इसको अवॉइड करे, अगर प्रेगनेंसी है तब भी इस क्रीम को अवॉइड करना चाहिए। ठीक है, मैंने बताया इससे कुछ प्रिकॉशन के बारे में। तो गाइस ये मैंने आपको बहुत ही शॉर्ट में बताया kt 5 derm cream के बारे में। होप सब गाइस आपको पूरा समझ में आ गया होगा। समझ में आ गया तो प्लीज़ वीडियो को शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। आप वीडियो देखते हो तो ज़रूर, पर चैनल को सब्सक्राइब नहीं करते, जिससे हम डीमोटिवेट होते हैं। अगर आप चैनल को सब्सक्राइब करेंगे हम मोटिवेट होंगे और आपके लिए और ज़्यादा वीडियो बना के अपलोड करेंगे। चलिए गाइस ऐसी ही नॉलेजेबल वीडियो के साथ मिलते हैं हम अगले वीडियो में।